जय शंकर जी, जय श्री राम, सीताराम, हर हर महादेव। हम अक्सर सभी शिवालय में यही देखते हैं कि शिवलिंग नीचे और गौरा माँ, गणेश भगवान, कार्तिकेय भगवान ऊपर क्यों बैठे रहते हैं। तो shivpuran की कथा जब सुनेंगे तो उसमें माँ पार्वती महादेव से कहती हैं कि प्रभु, जब कोई व्यक्ति जल चढ़ाने आता है तो आपको तो जल चढ़ाता ही है, वो मुझे भी जल चढ़ा देता है। तो भगवान शंकर ने पूछा, पार्वती इसमें क्या गलत है? तो माँ पार्वती ने कहा, प्रभु आप तो शिवलिंग स्वरूप हैं, आप पर जल चढ़ता है तो आपके वस्त्र नहीं भीगते, थोड़ी देर में वह जल सूख जाता है, पर हम तो वस्त्र के साथ रहते हैं, आभूषण पहने रहते हैं, फिर कोई भी मनुष्य हम पर जल चढ़ा देता है तो वो जल तो सूखता ही नहीं है, हम गीले वस्त्र में ही रहते हैं। जब तक कोई हमारे वस्त्र आकर बदल नहीं देता हमें गीले वस्त्र में ही रहना पड़ता है। तो महादेव ने माँ गौरा से पूछा, तो अब क्या करें? तो माँ पार्वती ने कहा, प्रभु आप अपने भक्तों से कह दो कि आपके शिवलिंग स्वरूप पर जल चढ़ाएँ, पर हम वस्त्र के साथ रहते हैं, हमें अगर वो जल ना भी चढ़ाएं, हमें गीले वस्त्र में ना करें तो भी हम बहुत ही प्रसन्न रहेंगे। ये संवाद चल ही रहा था कि गणेश जी भी आकर कहने लगे, पिताजी हम भी आपके पास नहीं बैठेंगे, क्योंकि आपको जल चढ़ाते चढ़ाते हम पर भी जल चढ़ाकर मनुष्य चला जाता है, हमें गीले वस्त्र में ही रहना पड़ता है। तो पिनाकधारी महादेव ने कहा कि तुम सब ऊंचे स्थान पर बैठ जाओ, जिससे मनुष्य मुझे जल चढ़ाए पर तुम्हें जल ना चढ़ाकर फूल आदि से ही पूजा करे, जिससे तुम जल चढ़ाने के बराबर ही अभीष्ट फल प्रदान करना। यदि फिर भी मनुष्य की इच्छा है कि वो गणेश, कार्तिकेय, माता गौरा पर जल चढ़ाए तो शिवलिंग में ही गणेश, कार्तिकेय, माँ गौरा और अशोक सुंदरी का स्थान है। हर मनुष्य वहाँ जल चढ़ाकर ही फल प्राप्त कर सकता है। इसीलिए तो जितने शिव मंदिर हैं, हर शिव मंदिर जाकर देखते होंगे कि शिवलिंग नीचे रखा होता है, लेकिन गौरा माँ, गणेश भगवान, कार्तिकेय भगवान का स्थान ऊंचा रहता है और माँ पार्वती हमेशा हाथ जोड़कर बैठी ही मिलेंगी। तो वो क्यों हाथ जोड़कर बैठती हैं? तो इसलिए वो महादेव से कहती हैं कि महादेव, मनुष्य आप पर जल चढ़ाए पर हमें गीला ना करें। देखा जाए तो हमें समझना भी चाहिए कि यदि हम वस्त्र पहनकर बैठे हों और हमें कोई गीला कर दे तो क्या हम उस गीले वस्त्र में बैठे रहेंगे? क्या हमें अच्छा लगेगा? वैसे हमें समझना चाहिए कि जब भी हम महादेव के मंदिर जाएं तो शिवलिंग पर जल चढ़ाएं, ना कि गौरा माँ, गणेश भगवान या कार्तिक भगवान के ऊपर। अगर हमें जल चढ़ाने की इच्छा है तो शिवलिंग में ही इनका स्थान है, वहीं पर गणेश भगवान, कार्तिकेय भगवान, अशोक सुंदरी माता, गौरा मैया, यहाँ तक कि शंकर भगवान की 5 बेटियों का भी स्थान है शिवलिंग में। हम वहाँ जल चढ़ाकर उन सब देवी देवता को प्रसन्न कर सकते हैं। और एक मनुष्य होने के नाते जो भी माँ गौरा के वस्त्र को गीला करके चला जाता है उसे समझाना भी चाहिए, ताकि गौरा माँ हमारी नाराज़ ना हो, क्योंकि वो भले ही यहाँ पर मूर्ति में बैठी हो, लेकिन जो जल चढ़ता है वो वहाँ कैलाश पर्वत पर माँ गौरा के ऊपर चढ़ता है, वो गीले वस्त्र में हो जाती है। हर हर महादेव।